हलो दोस्तों कैसे हो आपका स्वागत है तिरपान स्टडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं सोस्वाल जी का टॉपिक वह सी करेंगे कई माने में बहुत इंपॉटन है जंसंख्या विस्पोर्ट सबसे उच्छे हैं जह आरते यह निकलता है कि जनसंक्या की बृद्धी चोकाने वाली गती से हो रही है यह खत्रे की घंटी है इसमें जनसंक्या के मित्तुद और अजनमदर में बहुत ही अंतर आ गया है लेकिन जनसंक्या के विश्यशग्य इस बात को सौईकार नहीं करते हैं उनका कहना है कि आज जो जनसंक्या का विस्तार हुआ है वह एक संक्रमन काल का विस्तार है यह विस्पोड मिर्तु दर में एक कमी के कारण हुआ है और जनमदर में उसी अनुपात में बृद्धी हुई है भारत में भारत में जनसंक्या विस्पोड हुआ है कि हम जनसंक्या बृद्धी पर कितन से बरान करण बनाआए। है मृतुदर में कम होने से भी बनाएं और अच्छी बात है कहते हैं अगर देश के लिए कि जनसंक्या भिसपोर्ट हमारे देश के लिए खतरा का विश्य हो सकता है वेक्ति नहीं सोच पाते हैं उसके परश्याथ हमारे समगने के विश्य जयकोगी के नुसार परते एक देश में जनसंक्या का संगर्मत तीन अवस्ताओं से गुजरती है पहली अवस्ता वो होती है जब जनमदर और मितुदर दोनों ही उच्छे होती है इसका परिणाम सब्सक्राइब अस्थाई रहती है इस भाती गाओं में जहां परंप्रागत मात दंड होता है यानि शिक्षाई कमी है वहां उच्छे जनमदर पाई भी जाती है चिकिस्सा सब सहता बढ़ा दी जाती है इसके परिणाम सरुप मिर्तुदर में कमी आ जाती है क्योंकि समाज प्राद्मी रूप से खैतियार रहता है और सिख्छा की पहुंच के अब समाज के कुछ भागों तक ही पहुँचती है परिवार का कार बढ़ती नहीं है इस समाज में जनम नीचे गिर जाती है और यहां शिक्षा और पडिवार नियंद्र की विधियों दोरा संबब हो पाईगी इस तरह का संक्रमन जनसंक्या की विश्वोट को रोक देती है कहते हैं जनसंक्या का विश्वोट आज हमारे तेश में बहुत बड़ा मुद्दर का विश्व बना में इस परकार हमारी चंसंक्या में परति वर्ष जो आ कि वी दोग्राइब होती है हमें भोजन देना होता है उनके लिए शिक्षा अवासत अभ। दंदे उप्लब्त कराने परते हैं इस बात यहां चंसंक्या ब्रदी का दो प्रतिशत बर्ष में बढ़ते रहते हैं कहते चीन के बाद भारत की जनसंगा सबसे जादा है सन 2001 में जनसंगा की प्रार्थमिक रुपोर्ट जो थी बाद वाले देशों की जनसंगा का 102.72 करोर थी यानि 102.72 करोर मापा गया था और आज बरतमान में हम देख लें तो आज 132 करोर जनसंगा से उपर हो चुकी है इस तरह वि जिश्व की कुल भूमी का 2.4 परतिशन भारत में यानि भूमी की संग्या देखोगे तो बहुत ही कम है भारत की जनसंग्या 20 सतावदी में सबसे अधिक बढ़ी है उसके पश्चात हमारे समाख जनसंगा से उत्पन समाजिक आर्थिक समस्या है कहते हैं जब जनसंग्या का बिस्पोर्ट होता है तब इसके परिणाम सुरूब कई समाज आर्थिक समस्यां देश के सामने उभर कर आती हैं इन समस्याओं में सम्मेलित हैं अवास की कमी भूमी की कमी गरीवी निशक्ता जो है निम्ड जीवन शैली बेरजगारी कुपोशन खराब स्वास्तिया अपर देश में घर कर जाएगी जैसे कि आप देख सकते हों कि यहां पर एक्सेंज दिया गया है वहां पर देखो सभी लोगों के कितने भीर लगे हुए हैं तो यह सारी समस्या आम यहां पर खड़ी हो जाती है दुसरे चित्र में अगर आप देखो के तो राशन के दुकान पर जो है बहुत काफी भीर लगी हुई है तो यह सारे कारण जो है जनसंका विस्पोर्ट के कारण ही संबब हो पाई है बरे परिबार में अवास के समस्या पैदा कर दिया है परिबार में जो है बराबर विवाजन होने से खेती के लिए भूमी कम हो गई है भूमी के कम होने से जो है गड़ीवी बढ़ गई है परिनाम सरूब लोग स्कूलों में बच्चों को बेजने के वज़ाएं काम के लिए भेजने लग गए हैं परियारमति यही हुआ है कि परिवारिस दस्तों में जो है पोर्शन को पोर्शन दोनों ही आ जाते हैं कुल मिलाकर जलसंगा फिस सीवन यापन कस्ट दायक हो जाता है यह स्तिधी खान पान की प्रतिमा को बिगार देती है और जलसंग्या के तीवरता से बढ़ने के कारण बेरुजगारी बढ़ जाती है